Hey guys, welcome back to my channel that is Concept Clear Centre where all concepts are crystal clear. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेडिकल कुरियर या फिर medicine delivery boy होता क्या है। हम इसका मीनिंग, रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, क्वालिटीज और क्या स्किल चाहिए एक अच्छा मेडिकल बॉय बनने के लिए, ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फीस सबमिट कर दें, जो कि वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। इसके अलावा अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे उस टॉपिक का नाम कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। So without wasting any time let's start. Medical delivery boy meaning, जो मेडिकल कुरियर या medical delivery boy होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इनको जिम्मेदारी दी जाती है या फिर ये जिम्मेदार होते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, यानी एक चीज को अपनी जगह से दूसरी जगह पे ले जाने के लिए। अब जो भी सामान ये डिलीवर करते हैं वो मेडिकल आइटम्स होते हैं, like medicine, surgical items etcetera. Labs में, हॉस्पिटल्स में, क्लिनिक्स में और दूसरी हेल्थ केयर फैसिलिटीज में। ओके, अब जो भी सामान इनको दिया जाता है डिलीवर करने के लिए, उससे रिलेटेड जो भी फॉर्मेलिटीज होती है वो भी इन्हें पूरा करनी होती है, लाइक उस सामान को पिकअप करना अपनी पिकअप लोकेशन से और उस सामान को डिलीवर करना जहां पर भी आपको डिलीवर करने के लिए कहा गया है। अगर आपको ऑर्डर लेना हो तो ऑर्डर भी लेना पड़ते हैं, ओके, सामान को डिलीवर करने के। अब जिस भी आइटम को आप डिलीवर कर देते हैं तो सामने वाले पर्सन के पास भी एक प्रूफ होना चाहिए कि उसने आइटम को रिसीव कर लिया, तो इसके लिए इनवॉइस होती है, इनवॉइस यानी बिल होता है, ओके, जिसमें आप सामने वाले पर्सन जिसको आपने मेडिकल आइटम्स डिलीवर करें उसका साइन करवाते हैं, जो कि इस बात का प्रूफ होता है कि आपने सामान को डिलीवर कर दिया। नेक्स्ट आती है रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। फर्स्ट, जो भी मेडिकल आइटम्स हो उन्हें रिसीव करना और जो भी इंस्ट्रक्शन आपको दिए गए हेल्थ केयर फैसिलिटी के द्वारा उस सामान से रिलेटेड उन सबको समझना। सेकंड, इंश्योर करना जो भी मेडिकल आइटम्स आपने लिए डिलीवर करने के लिए, जो भी गाड़ी जिस भी व्हीकल से आप उस सामान को डिलीवर कर रहे हो आप उसको अच्छे से सिक्योरली उसको स्टोर करो अपने व्हीकल में, अपनी गाड़ी में। जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं मेडिकल आइटम से रिलेटेड उन्हें अच्छे से समझना, ओके, और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने लिए मेडिकल आइटम से रिलेटेड वो एकदम एक्यूरेट होना चाहिए, सही होने चाहिए, ओके, गलत नहीं होनी चाहिए। पता चले आपने सर्जिकल आइटम्स के डॉक्यूमेंट्स लिए थे और उसके अंदर ड्रग्स निकल गई। सामान को अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचाने के लिए एक प्रॉपर रूट को आइडेंटिफाई करना, ओके। अब जो भी सामान आपने डिलीवर कर दिया है, जिस पर्सन को डिलीवर किया है उसका साइन करवाना, ताकि आप इस बात का प्रूफ रख सकें कि आपने सामान को डिलीवर कर दिया है, ओके। जो भी सामान आपने डिलीवर करा उसकी सेफ्टी को इंश्योर करना, ऐसा ना हो सामान को जब तक आपने डिलीवर करा वो सामान खराब हो गया है। अब जितना भी आइटम आपसे कहा गया है डिलीवर करने के लिए, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उतने ही आइटम्स आपने डिलीवर करें जब आप क्रॉस चेक करो उस आइटम्स को डिलीवर करने के बाद।
एंड लास्ट आती है क्वालिटीज़ या फिर स्किल्स। फर्स्ट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अगर आपके पास बैचलर डिग्री यानी आपने अगर ग्रेजुएशन करा है तो आपको एक एडवांटेज मिल जाता है। सेकेंड, आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए एज अ मेडिकल कुरियर, यानी आपने पहले से as a medical delivery boy काम करा हो। थर्ड, medical delivery boy का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। फोर्थ, अब जब आप सामान को डिलीवर करोगे तो गाड़ी से करोगे तो आपके पास एक वैलिड ड्राइवर लाइसेंस होनी चाहिए और साथ में जो आपका ड्राइविंग रिकॉर्ड है वो एकदम क्लीन होना चाहिए। ओके, मेडिकल से रिलेटेड जो भी वर्डिंग होती है, जो भी टर्मिनोलॉजी होती है, उसकी आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स होनी चाहिए। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए बिकॉज आपको दिन भर क्लाइंट के साथ डील करना है। ओके, एक सामान को यहाँ से वहाँ पहुँचाना होता है, एक किसी भी सामान को पिकअप करना है, फिर उसको डिलीवर करना एंड सो ऑन। आपके काम में पंचुअलिटी होनी चाहिए, आप ज़्यादा छुट्टियाँ नहीं करें, अपने काम में काम चोरी ना करें एक्सेट्रा। अनसुपरवाइज का मतलब होता है बिना रोक टोक के काम कर सकें आप। अब इस फील्ड में आपको सामान को डिलीवर करना होता है तो कुछ सामान जो होता है हैवी होता है जो आपको लिफ्ट करना होगा, तो आप फिजिकली फिट होने चाहिए, आप कम से कम ट्वेंटी पाउंड्स का सामान उठा सकें। तो ये सारी क्वालिटीज़ और स्किल्स एक अच्छे medical delivery boy के अंदर होनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, नहीं आए तो डिसलाइक करिएगा, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.